So friends, today we are going to talk about a famous literary terms, intertextuality by Julia Kristeva. Julia Kristeva एक फ्रेंच की राइटर हैं और इनकी जो नाम की स्पेलिंग है वो फ्रेंच में हुलिया पढ़ा जाता है, क्योंकि जे जो है वो एच का साउंड देता है फ्रेंच में। तो अगर हम जूलिया भी कहें तो कोई गलत नहीं होगा english में, लेकिन फ्रेंच में हुलिया क्रिस्टेवा कहते हैं। सो अब बात करते हैं इनके लिटरेरी टर्म्स के बारे में। इस टर्म को इन्होंने 1960 में एक्सप्लेन किया। इन्होंने बताया कि आज तक जो भी वर्क लिटरेचर में प्रोड्यूस हुआ है वो सब का सब इंटरटेक्सुअल है। अब इंटरटेक्सुअल का क्या मतलब होता है और ये होता क्या है? इन सिंपल वर्ड्स, जब एक राइटर कोई भी आइडिया या थीम, कोटेशन, रेफरेंस या फिर कोई ट्रांसलेशन किसी दूसरे वर्क के, जो वर्क उसके अपने वर्क से पुराना हो, उनमें से कोई भी एक चीज़ लेकर के अपने वर्क में यूज़ करता है तो उसे ही इंटरटेक्सुअलिटी कहते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि एक वर्क अगर दूसरे वर्क से इंस्पायर होता है तो उसे ही इंटरटेक्सुअलिटी कहते हैं। या सीधी सीधी तरह से कोई आइडिया की कोई कॉपी करता है, इसको प्लेगरिज्म भी कहा जा सकता है, लेकिन प्लेगरिज्म साहित्य में साहित्य की चोरी को कहते हैं। या फिर ये डायरेक्ट भी हो सकता है, जैसे किसी वर्क की पैरोडी करना। अब ये पैरोडी क्या होता है? शायद हमने पिछली वीडियो में बात की है कि पैरोडी क्या होता है। पैरोडी किसी पुराने वर्क का जो सीरियस वर्क है, अच्छा वर्क है, उसकी, उसका मजाक बनाने को पैरोडी कहते हैं। या किसी एक पुराने वर्क को दोबारा इंटरटेनमेंट के पर्पज़ से लिखना, उसे पैरोडी कहते हैं। हम बात कर रहे हैं इंटरटेक्सुअलिटी की। इस इंटरटेक्सुअलिटी का रीडर पर क्या इंप्रेशन पड़ता है, ये रीडर की प्रीवियस नॉलेज पर डिपेंड करता है या उसकी अंडरस्टैंडिंग पर कि क्या रीडर ने वो पढ़ा है जो राइटर ने किसी दूसरे वर्क से लेकर अपने वर्क्स में यूज़ किया है। फॉर एग्जाम्पल, हमें किसी पैरोडी और एल्यूजन का तभी पता चलेगा जब हमने उसका ओरिजिन पढ़ा हुआ है या फिर हम उसके ओरिजिन जानते हैं। A good example of intertextuality is Rosencrantz and Guildenstern are Dead by Tom Stoppard. इस प्ले का जो आइडिया है वो शेक्सपियर के प्ले हैमलेट से लिया गया है, तो इसे ही इंटरटेक्सुअलिटी कहते हैं। और आसान शब्दों में हम कह सकते हैं, अगर हम कोई रिमिक्स सॉन्ग सुनते हैं, वो हमें वो रिमिक्स तभी लगेगा जब हमने वो ओरिजिनल सॉन्ग सुना हुआ हो, तो ये रिमिक्स सॉन्ग इंटरटेक्सुअल है। सो फ्रेंड्स, I hope ये आपको थोड़ा समझ आया होगा। अगर नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching us, have a nice day. Box में लिख सकते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही था। Thanks for watching us, have a nice day.